ये सर अब आ जाते हैं सर चैप्टर नंबर टू पे। चैप्टर नंबर टू के अंदर क्विक रिवीजन देखते हैं। सर चैप्टर नंबर टू में क्या आता है? पहला क्वेश्चन बनता है कि सारे रेजिडेंट्स हमारे सिटीजन नहीं होते और सिटीजन हमारे रेजिडेंट नहीं होते। इस तरीके से क्वेश्चन हमारा बनता है। कहता है हाउ इट्स, पहले तो बोला है कि रेजिडेंशियल स्टेटस कैसे डिटरमाइन करोगे एन इंडिविजुअल और कंपनी और प्रीवियस ईयर। तो मैं सिंपल सी बात करता हूं, पढ़ने से अच्छा मैं बता देता हूं। इंडिविजुअल के केस में आपको सबसे पहले एक बेसिक कंडीशन कंप्लीट करना पड़ता है, एक एडिशनल कंडीशन कंप्लीट करना पड़ता है। बेसिक कंडीशन के अंदर दो आते हैं हमारे, basic condition number one, basic condition number two. Basic condition number one कहता है कि 82 डेज आपको इंडिया में रहना पड़ेगा previous year, current previous year, यानी जिस साल इंडिया के अंदर वहां रहना पड़ेगा। मैटर ये नहीं करता कि ये कब आ रहे हैं कब जा रहे हैं। जिस दिन जाओगे इंडिया से बाहर वो भी इंडिया में काउंट होगा, जिस दिन आओगे उस दिन भी इंडिया में काम आएगा होगा। कितनी बार, एक बार स्टे करना जरूरी नहीं है, इंडिया के अंदर कहीं भी घूमते रहिए इंडिया के अंदर ही माना जाएगा। एडी बेसिक कंडीशन नंबर टू कहता है आपको साठ दिन और पिछले आपको जो साठ दिन और पिछले चार सालों के अंदर आपको तीन सौ पैंसठ दिन रहना है। पिछले चार सालों में आपको कितने दिन रहना है सर? तीन सौ पैंसठ दिन इंडिया के अंदर रहना है। कितने साल में सर? पिछले चार साल के अंदर तीन सौ पैंसठ दिन रहना है। अगर इन दोनों में से एक भी बेसिक कंडीशन आपने कंप्लीट कर दिया है तो आप माने जाओगे आपने बेसिक कंडीशन वन कंप्लीट कर दिया है। लेकिन कुछ एक्सेप्शन केसेस है जहां पे बेसिक कंडीशन नंबर वन ही देखना है, टू उसके लिए है ही नहीं। जैसे फॉर एग्जांपल कोई इंडिया से बाहर एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए जाता है तो बेसिक कंडीशन नंबर वन चेक करिएगा, वन एटी टू डेज वाला, उसके बाद वाला चेक नहीं करना। नंबर दो सर, अगर कोई इंडियन ओरिजिन है तो उसके लिए भी बेसिक कंडीशन नंबर वन चेक होगा, दो नहीं चेक होगा। लेकिन अगर उसकी इंडिया से इनकम होने वाली पंद्रह लाख रुपए से ऊपर है, पंद्रह लाख रुपए से ऊपर है, तब वहां पे कंडीशन नंबर वन और टू दोनों देखा जाएगा। लेकिन टू बदल जाएगा और टू के अंदर क्या आ जाएगा सर, एक सौ साठ की जगह पे, सॉरी सिक्सटी की जगह पे उसको डबल कर दिया जाएगा, वन ट्वेंटी डेज काउंट होगा। इसके बाद नंबर तीन, कोई भी शिपिंग पे एज अ क्रू मेंबर काम करता है, इंडिया से बाहर जाता है काम करने के लिए, crew member as a crew member जो शिप के ऊपर काम कर रहे होते हैं, तो उसके लिए क्या लगेगा सर? उसके लिए लगेगा वन एटी टू डेज, सिक्सटी डेज वाला उसके लिए है ही नहीं। डीम्ड रेजिडेंट, डीम्ड रेजिडेंस में कहता है कि अगर कोई व्यक्ति कहीं पे भी, अगर कोई व्यक्ति कहीं पे भी रेजिडेंट प्रूफ नहीं होता और इंडिया से उसकी पंद्रह लाख रुपए से ऊपर है तो इंडिया गवर्नमेंट उसे कहेगा तू भाई इंडियन ही है तो आ जा इंडिया के अंदर और तुझे टैक्स देना पड़ेगा। Additional condition sir, additional condition भी दो है, दोनों कंप्लीट करना कंपलसरी है। पहला कंडीशन पिछले सात सालों में आपको कम से कम सात सौ तीस दिन इंडिया में होना चाहिए और दूसरा पिछले दस सालों में कम से कम दो बार आपको इंडिया के अंदर होना जरूरी है। ये तो था किसका सर हमारा रेजिडेंट। इसके बाद बात कर लेते हैं कंपनी। कंपनी का मतलब जिसने कंपनी अपने आप का रजिस्ट्रेशन करा रखा है इंडिया के अंदर वो इंडियन रेजिडेंट है, और जिसने नहीं करा रखा है इंडिया में रजिस्ट्रेशन वो इंडियन रेजिडेंट नहीं माना जाएगा सर। इसके बाद सर एक आता है एचयूएफ। एचयूएफ के केस में क्या होता है हमारा कि हमारे सारे जितने भी कोई भी मेन डिसीजन जितने भी अगर इंडिया में हो रहे हैं तो वो रेजिडेंट माना जाएगा, और इंडिया के बाहर हो रहे हैं तो रेजिडेंट नहीं माना जाएगा। ऑर्डिनरी के लिए आपको करता जो होता है, जो एचयूएफ का मेन मेंबर होता है, उनको एडिशनल कंडीशन दोनों कंप्लीट करना जरूरी है। बेसिक कंडीशन से उसका कोई लेना देना नहीं। एडिशनल कंडीशन कौन सा, दस साल और सात सौ तीस दिन वाली कंप्लीट करनी पड़ेगी।
सर एचयूएफ का भी हो गया, ये सारा लगभग लगभग हमने रेजिडेंट का कंप्लीट कर लिया फटाफट से क्विक रिवीजन में, और ये हमारा रेजिडेंट का भी पार्ट हो जाता है सर खत्म। तो ध्यान से आपने सुन लिया हो, होपफुली आपको समझ में आ रहा होगा, इससे ज्यादा थ्योरी इसके अंदर से नहीं पूछा जाता। चैप्टर नंबर टू भी हमारा क्या हो जाता है सर, फटाफट से खत्म हो जाता है।